नमस्कार, हम बात करने वाले Honda Unicorn की सभी डिटेल के बारे में। गाड़ी की साइड प्रोफ़ाइल की हम बात करेंगे। होंडा का आपको थ्री डी एम्बलेम यहाँ पर देखने को मिलता है। कोई भी आपको कलरफुल ग्राफिक्स यहाँ पर नहीं देखने को मिलती है बेस कलर के साथ। आप देख रहे हैं ब्लैक वाली कलर जिसमें आपको एक कलर यहाँ पर दी गई है। Unicorn की आपको ब्रांडिंग देखने को मिल रही है रियर प्रोफ़ाइल पर। ग्लॉसी लुक में आपको ये गाड़ी यहाँ पर देखने को मिलेगी। ग्रैब हैंडल भी आपको मिल जाता है दोस्तों ग्लॉसी कलर के ही। यहाँ पर आपको क्रोम वर्क थोड़ा सा देखने को मिल जाएगा। सामने आपको मिलेंगे डिस्क ब्रेक, पीछे आपको मिलेंगे ड्रम ब्रेक। मैट ब्लैक में आपको देखने को दोस्तों मिल जाती है मफलर। गाड़ी के फ्रंट प्रोफ़ाइल की हम बात करेंगे, हेलोजन हेडलाइट आपको देखने को मिलती है बल्ब वाले इंडिकेटर के साथ। थोड़ी सी आपको क्रोम का वर्क यहाँ पर दोस्तों देखने को मिलेगा। होंडा की आपको देखने को मिलेगी स्टिकर की ब्रांडिंग। ब्लैक आपको साइड मिरर देखने को मिलेगी। सामने आपको मिलेंगे टेलीस्कोपिक सस्पेंशन। वही एम्बलेम आपको दोनों ही साइड देखने को मिल रही है। यह है डिस्क ब्रेक वाली मॉडल, सिंगल वायर आपको देखने को मिल रही है यहाँ पर मीटर के लिए। आपको दोस्तों चैन कवर यहाँ पर फाइबर की देखने को मिल जाती है। इस गाड़ी में आपको मोनोशॉक सस्पेंशन यहाँ पर देखने को मिलेगा। बड़ी सीट आपको मिल जाती है बेहतरीन। ब्लैक आपको एलॉय व्हील देखने को मिली है। साइड स्टैंड की सेंसर आपको देखने को मिल जाती है और आपको देखने को मिलती है होंडा की एच टी यानी कि इको टेक्नोलॉजी, जिसके चलते आपको मिल जाती है शानदार रेंज और Mileage. रिफ्लेक्टर यहाँ पर माउंट किए गए हैं। यह है इसकी रियर प्रोफ़ाइल। बल्ब वाले टेललाइट आपको देखने को मिलेंगे बल्ब वाले इंडिकेटर के साथ। एनालॉग मीटर कंसोल आपको दोस्तों यहाँ पर देखने को मिलेगा ट्रिप और स्पीड के साथ फ्यूल के इंडिकेशन के लिए। इसकी पहली कलर आपको देखने को मिलेगी इंपीरियल रेड मेटालिक, दूसरी आपको मिल जाती है मैट एक्सेस ग्रे मेटालिक और तीसरी आपको मिलती है पर्ल इग्निशियस ब्लैक। जैसा कि आप देख रहे हैं सिंगल कलर में दोस्तों आपको गाड़ी यहाँ पर देखने को मिल जाती है। कोई भी आपको एक्स्ट्रा ग्राफिक्स यहाँ पर ऐड नहीं किए गए हैं। इसमें आपको मिलता है 162.7 सीसी का प्रोग्राम एफआई इंजन, 9.5 किलोवाट की आपको पावर यहाँ पर जनरेट करती है। टॉर्क आपको देती है चौदह न्यूटन मीटर की। फाइव स्पीड के मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ये गाड़ी आती है। सामने आपको मिलते हैं 240 एमएम की डिस्क ब्रेक, पीछे आपको मिलते हैं 130 एमएम की ड्रम। अस्सी सौ अठारह के आपको ट्यूबलेस टायर सामने मिलेंगी, पीछे आपको मिलेंगे सौ नब्बे अठारह के। गाड़ी की दोस्तों लंबाई है दो हजार इक्यासी एमएम की, चौड़ाई है सात सौ छप्पन एमएम की, ऊंचाई है ग्यारह सौ तीन एमएम की। सीट हाइट आपको मिल जाती है सात सौ अंठानवे मिलीमीटर की, व्हील बेस है तेरह सौ पैंतीस मिलीमीटर की। बात करेंगे ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में, वन एटी एमएम की आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। वेट करीबन 140 किलोग्राम और फ्यूल टैंक आपको मिल जाती है तेरह लीटर की। इसके फीचर की हम बात करेंगे दोस्तों, एबीएस आपको देखने को मिल जाती है, साथ ही आपको मिलते हैं इंजन स्टार्ट स्टॉप की स्विच। होंडा की आपको मिलती है एच टेक्नोलॉजी, साथ ही आपको मिलते हैं दोस्तों साइड स्टैंड के इंजन कट ऑफ़ जैसे फीचर। अब Unicorn में हमें केवल एक ही वेरिएंट यहाँ पर देखने को मिलती है स्टैंडर्ड, जिसकी एक शोरूम कीमत अभी चल रही है यूपी दिल्ली में एक लाख पांच हजार। आरटीओ रोड टैक्स इंश्योरेंस के चार्ज को शामिल करने के बाद ऑन रोड कीमत, जिस कीमत पे हम गाड़ी को घर लेकर जाते हैं, वो आपको रहेगी एक लाख छब्बीस हजार रुपए से लेकर एक लाख तीस हजार रुपए के अंदर ही। आप इसके बीच में अपनी बजट को दोस्तों बना सकते हैं वाली गाड़ी लेने के लिए। तो अगर आप करते हैं पैंतीस हजार रुपए तक की मिनिमम डाउन पेमेंट, तो आपको लोन अमाउंट लेना पड़ेगा नाइन्टी वन थाउजेंड का। बारह परसेंट ब्याज दर के हिसाब से दो साल के लिए मंथली किस्त आपकी बनेगी चार हजार सात सौ रुपए की। ढाई साल की हम बात करेंगे तीन हजार नौ सौ, तीन साल की हम बात करेंगे तीन हजार चार सौ रुपये आपकी मंथली किस्त यहाँ पर बन रही है।
ये थी Unicorn को लेकर अपडेट, कितने कलर है, क्या फीचर है दोस्तों, क्या बदलाव हुए हैं और यही कीमत अभी चल रही है। ऐसे ही वीडियो सभी गाड़ी के बारे में जानने के लिए साथ ही दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ सभी गाड़ी की लोन कीमत और तीन तरह के डाउन पेमेंट के बारे में, तो आप जानने के लिए सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। Thanks for watching, stay tune with Pawan.